केंद्र की सरकार के लिए देश हित और देश के लोगों का हित ये हमारे लिए सर्वोपरि है। दो दिन पहले जो बजट पेश किया गया है उसने सबका साथ सबका विकास के हमारे संकल्प को और मजबूत बनाया है। ये बजट गरीब, किसान, मजदूर, कर्मचारी, व्यापारी, युवा हो, बुजुर्ग हो, महिला हो, दलित हो, आदिवासी हो, हर किसी के विकास को गति देने वाला है। देश के 70 साल के इतिहास में पहली बार भाजपा सरकार किसानों के लिए एक ऐसी ऐतिहासिक योजना लेकर आई है जिसकी पहले कल्पना भी नहीं की जा सकती थी। साथियों, देश के 12 करोड़ से अधिक छोटे किसान परिवारों, जिनके पास 5 एकड़ तक की जमीन है, उनको अब हर वर्ष 6000 रुपये सीधे बैंक खाते में भेजे जाएंगे। modi ने जो बैंकों में खाते खुलवाने का अभियान चलाया था, तो उस समय अपने आप को बड़ा दिग्गज और बुद्धिमान मानने वाले लोगों ने उसकी मजाक उड़ाई थी। मजाक उड़ाते वो थकते नहीं थे। अब पता चला कि जनधन अकाउंट का फायदा कैसे पहुंचने वाला है। दो दो हजार रुपये की 3 किस्तों में ये रुपये किसानों के खाते में जमा होंगे, जिसमें से पहली किस्त आने वाले कुछ समय में ही किसानों के खातों में आने वाली है। साथियों, पीएम किसान सम्मान निधि, जिसको शॉर्ट में कहते हैं पीएम किसान, इस योजना के माध्यम से 75,000 करोड़ रुपए, सुनिए, 75,000 करोड़ रुपए, 75,000 करोड़ रुपीस किसानों के खाते में सीधे पहुंचने वाले हैं।
कोई बिचौलिया नहीं, कोई दलाल नहीं। इससे करोड़ों छोटे किसान जिनको कभी सरकारी मदद नहीं मिली, उनको मदद पहुंचने वाली है। साथियों, अब आप ही बताइए, अगर आप एक मरीज है तो आप क्या पसंद करेंगे कि आप हर छह महीने में बीमार पड़े और फिर जब डॉक्टर के पास जाएं तो डॉक्टर कुछ पुड़िया पकड़ा दे, इंजेक्शन लगा दे, रुपये मार ले, यही क्रम जिंदगी भर चलता रहे, हर छह महीने डॉक्टर के पास जाना, या फिर आप एक बार बीमार पड़ने के बाद और डॉक्टर के पास जाएं तो डॉक्टर आपको उस बीमारी को जड़ से मिटाने का इलाज करें। किसके पास जाएंगे भाई? बार बार बीमार होना पड़े ऐसे डॉक्टर के पास जाएंगे कि जो बीमारी को जड़ से उखाड़ दे उसके पास जाएंगे? किसके पास जाएंगे? किसके पास जाएंगे? निश्चित तौर पर आप जो जड़ से उखाड़ने वाला डॉक्टर है उसके पास ही जाएंगे। लेकिन आज तक हमारे यहां किसानों के लिए पहले वाला इलाज अपनाया जा रहा था, बीमार करो पुड़िया दो, बीमार करो पुड़िया दो। कर्ज माफी से किसान का कर्ज कभी खत्म नहीं हुआ और नहीं होता, और बिचौलियों की जेब मोटी होती जाती है। मैं आपको उदाहरण देना चाहता हूं। कांग्रेस ने 10 वर्ष पहले 2008-9 में चुनाव जीतने के लिए किसानों के लिए कर्ज माफी का ऐलान किया था। देश के किसानों पर उस समय देश के किसानों पर उस समय 6 लाख करोड़ रुपए का कर्ज था। आज से 10 साल पहले की मैं बात बता रहा हूं, जब रिमोट कंट्रोल वाली सरकार चल रही थी। 6 लाख करोड़ रुपए का कर्ज था। 6 लाख करोड़ में से कर्ज माफी के नाम पर चुनाव लड़ा, किसानों के वोट बटोर लिए, किसानों की आंख में धूल चौंक दी, सत्ता पे बैठ गए। आने के बाद किया क्या? आप चौंक जाएंगे भैया। 6 लाख करोड़ का कर्ज था, माफ किया सिर्फ बावन हजार करोड़ रुपए। बातें की 6 लाख करोड़ कर्ज माफ करने की, धोखा किया किसानों के साथ और किए सिर्फ बावन हजार करोड़। और जब सीएजी ने जांच की तो उसमें भी 30-35 लाख लोग ऐसे मिले जो कर्ज माफी के हकदार ही नहीं थे। अब आप मुझे बताइए, ये 30-35 लाख वो कौन लोग थे, वो कौन सा पंजा था जो खजाना खाली कर गया? वो रुपये कहां गए? ये बताने की जरूरत मुझे नहीं है, क्योंकि देश के नामदारों का दागदार ट्रैक रिकॉर्ड जनता भली-भांति जानती है। देश ये भी जानता है कि जिनकी तब कर्ज माफी हुई वो भी फिर से कर्जदार बन गए, कर्ज में डूब गए। अब जब 10 वर्ष पूरे हो गए तो फिर कर्ज माफी का शोर कांग्रेस ने मचाना शुरू कर दिया। चुनाव आते हैं और उनको कर्ज माफी का बुखार आता है, क्योंकि ये ऐसी जड़ी बूटी उनके पास थी कि भले भोले किसानों की आंख में धूल झोंक करके चुनाव निकाल दो, बाद में उनको छोड़ दो। लेकिन फिर एक बार कांग्रेस की वही सच्चाई सामने आ रही है। अब आप देखिए पिछले दिनों क्या हुआ। अभी अभी मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनी है, वहां क्या किया, किसानों के कर्ज माफी पर वो चुनाव में आए। मध्य प्रदेश में ऐसे किसानों का कर्ज माफ हो रहा है जिन पर कभी कर्ज ही नहीं था।
और जिन पर कर्ज है उनको कितने रुपए का चेक मिला है? आप हैरान हो जाओगे, तेरह रुपये का कर्ज माफ हुआ, तेरह रुपये। राजस्थान में सरकार ने आते ही हाथ खड़े कर दिए। साथियों, इनकी नीति और नियत किसानों को कर्ज से मुक्त करने की कभी रही नहीं। किसानों के नाम पर बिचौलियों के पेट भरना, जेब भरना, यही सिलसिला चला है। एक पल के लिए मान भी लीजिए जाए कि ईमानदारी से किसानों का कर्ज माफ किया जाएगा, तब भी क्या स्थिति बनेगी? ये ईमानदारी से काम करने वाले नहीं है। फिर भी चलो माता वैष्णो देवी के चरणों में बैठे हैं तो हम एक बार सोच लें कि चलो भाई ईमानदारी से करेंगे। इसका लाभ किसको मिलेगा, मैं आपको समझाना चाहता हूं। अगर कर्नाटक में जो उन्होंने कर्ज माफी का वादा किया है, अगर उसका हंड्रेड परसेंट लागू करेंगे और सचमुच में ईमानदारी से करेंगे, तो भी उसका लाभ सौ किसानों में से तीस चालीस किसानों से अधिक किसानों को नहीं मिलेगा। सौ में से तीस चालीस, और उसमें बेईमान कितने घुस जाएंगे वो अलग। उसी तरह राजस्थान में भी अगर ये अपना कर्ज माफी का वादा ईमानदारी से पूरा करते हैं तो भी राजस्थान में सौ में से बीस तीस को ही लाभ मिलेगा, ज्यादा को फायदा नहीं मिलेगा। अगर पंजाब में उनकी सरकार है, वहां भी अगर ये ईमानदारी से उन्होंने जो कहा है वो लागू करेंगे तो भी सौ में से बीस तीस को ही फायदा मिलेगा, ज्यादा लोगों को लाभ नहीं मिलेगा। दो हज़ार आठ की इनकी कर्ज माफी का लाभ भी तो औसतन बीस तीस लोगों को ही मिला है। यानी कांग्रेस की कर्ज माफी से हमेशा सत्तर अस्सी परसेंट लोग उसके बाहर रह गए किसान। उन किसानों का क्या गुनाह, उन गरीब किसानों का क्या गुनाह जो बैंक के दरवाजे तक नहीं जा पाया, उस किसान का क्या गुनाह? सिर्फ उनके अगल बगल में जो लोग बड़े बड़े हैं उन्हीं के लिए योजनाएं बनती थी। हम जो योजना लेकर के आए हैं उसका लाभ देश भर के बारह करोड़ किसान परिवारों को मिलेगा।
बारह करोड़ किसान परिवारों को मिलेगा। मतलब कि सौ में से नब्बे पचानवे किसान हर गांव में सौ में से नब्बे पचानवे किसान इसके हकदार बनेंगे। आपने कल्पना की है साथियों? यह इनकी निराशा का दूसरा और सबसे बड़ा कारण है। आपने देखा होगा जब हमारे वित्त मंत्री बजट पढ़ रहे थे तो विपक्ष का चेहरा कैसा था, सब कुछ लटक गया था, होश गंवा बैठे थे, क्योंकि पाई पाई का उपयोग, जनहित में उपयोग, सामान्य मानवी के कल्याण में उपयोग, ये उन्होंने कभी न सोचा है, न सीखा है, न किया है। एक तो कर्ज माफी से मिलने वाला कट चला गया, बिचौलियों की दुकानें बंद हो गई, और दूसरा उनके चुनावी गुब्बारे की हवा भी निकल गई। कर्ज माफी से सल्तनत वापिसी की कांग्रेस की इस दस वर्षीय योजना से अब किसान सचेत हो चुका है। भाई और बहनों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि परसों बजट में घोषित की गई पीएम किसान सम्मान योजना का लाभ केवल एक बार नहीं, एक बार की योजना नहीं है, ये हर वर्ष मिलेगा। और ये तो हर वर्ष, और इनका क्या था, दस वर्ष बाद। आप देखिए हिसाब जरा, दस साल में एक बार पचास साठ हजार करोड़ रुपए कर्ज माफी करके दस साल तक अपने आप को किसानों का मसीहा बताते रहते थे। भाजपा सरकार ने जो योजना बनाई है, अगर उसको आने वाले दस साल के हिसाब से देखा जाए तो आने वाले दस साल में ये पीएम किसान योजना के तहत जो हर वर्ष किसान के खाते में छह हजार रुपया जाने वाला है, उसका अगर मैं दस साल का हिसाब लगाऊं, साढ़े सात लाख करोड़ रुपया, साढ़े सात लाख करोड़ रुपया किसानों के खाते में जमा होंगे।
साथियों, पीएम किसान समृद्धि योजना बीते साढ़े चार वर्ष से किसानों की स्थिति को सुधारने के लिए किया जा रहे प्रयासों का एक बड़ा पड़ाव है। बीज से बाजार तक अनेक प्रयास निरंतर किए जा रहे हैं। खेती पर होने वाला खर्च कम करने की कोशिश के साथ साथ किसान को पैदावार की उचित कीमत मिले, इसके लिए भी अनेक प्रयास किए गए। ये हमारी सरकार ही है जिसने एमएसपी पर किसानों की बरसों पुरानी मांग को पूरा किया गया। रबी और खरीफ की 22 फसलों का समर्थन मूल्य डेढ़ गुना से अधिक तय किया गया है। अब राज्य सरकारों को इस बात के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है कि ये समर्थन मूल्य किसानों तक पहुंचे।